आज ना मैं आपका पूरा लाइफ बदलने वाला हूँ, बिकॉज जो ओ आई चार्ट को पढ़ने का जो तरीका है और इस ओ आई चार्ट पर छुपे हुए होते हैं ऑपरेटर्स, इस तरीके को आज अगर आपने पूरा अच्छे से जान लिया guys, believe me और नॉट, ब्रेकआउट्स पर कभी भी आप बड़े पैसे नहीं खोगे, आप कभी भी उल्टा ट्रेड नहीं करोगे। You will know, always you will know that जहां पर आप ट्रेड कर रहे हो क्या आपके साथ ऑपरेटर भी है या नहीं। तो गाइज इस पूरे तरीके को समझने के लिए लास्ट तक आपको देखना पड़ेगा, बीच में अगर छोड़ दिया आप बहुत कुछ मिस कर सकते हो और शायद पूरी जो साइकोलॉजी है वो नहीं समझ पाओगे। तो बहुत इन डिटेल में एक बच्चा भी इस बात को सीख सकता है, ओ आई चार्ट को देखकर कैसे पीसीआर निकालते हैं, कैसे बड़े ट्रेडर का सपोर्ट लेकर एंटर कर सकते हैं। मतलब मानो आपने 5000 का एक लॉट खरीदा एटीएम पर, आपने जहां पर एंटर किया वहां से आपका स्टॉप लॉस तो डेढ़ सौ, दो सौ और ढाई सौ का लेते हैं हम। आखिर आपने देखा है अब है कैसे 3-4 पॉइंट का भी स्टॉप लॉस हिट नहीं करा पाता। मतलब स्टॉप लॉस लिया हुआ है, एंटर किया हुआ है, मार्केट नीचे आ रहा है, बट 3-4 पॉइंट के भी स्टॉप लॉस हिट नहीं होता जब मार्केट प्राइस एक्शन को फॉलो करता है। तो ये जो तरीके से मैं स्टॉप लॉस को लगाता हूं, कैसे? Because I have the support of the operators. Big entry हुए होते उसके नीचे जाने नहीं वाला, बिकॉज उनका स्टॉप लॉस मेरा स्टॉप लॉस। अब हजार हजार करोड़ रुपए का स्टॉप लॉस थोड़ी ना वो लोग कराने के लिए एंटर किए हुए होंगे, तो उनका स्टॉप लॉस मेरा स्टॉप लॉस जब सेम होगा तभी मार्केट में आपका स्टॉप लॉस हिट होने का चांसेस बहुत कम होगा एंड आप उसी मोमेंटम के साथ बड़ा ट्रेड कर सकते हैं। वन इज टू टेन का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो सुना है, वही सिखाने वाला हूं यहां पर। आ जाओ स्क्रीन पर सुनाता हूं मैं आपको, दिखाता हूं मैं आपको पूरा डिटेल में। इन डिटेल का जो वीडियो होगा उस वीडियो को लास्ट तक देखते देखते थोड़ा सा बोरिंग जरूर फील होगा, बट बिलीव मी इसको सीखने के बाद शायद आप दुबई जाकर जो मजे करोगे वो शायद इस टाइम के लिए बोरिंग बोरियत सहना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो आ जाओ इमोशनली बहुत अच्छे से डिटर्मिनेशन, फोकस और डेडिकेशन के साथ वीडियो को खत्म करेंगे, ठीक है। Thank you. तो हमारा फर्स्ट स्टेप होगा option Chain कहाँ से पढ़ना है। बहुत लोग कहीं कुछ कहीं कुछ डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स के नाम लेते हैं, मैं नहीं लूँगा। मैं आपको बोलूँगा जो ऑथेंटिक डेटा है जहाँ से एक्चुअली सभी लोग लेते हैं डेटास को और आगे बेचते हैं, मैं उसी साइट को यूज़ करने के लिए बोलूँगा। बट बात यह है ना कि इस साइट को समझने में थोड़ा सा दिक्कत होता है लोगों को, बट मैं आज आपको समझाने वाला हूं कि कैसे आप सिर्फ इसी साइट को देखकर दो चीज़ें आपको जानने हैं, बाकी और कुछ नहीं जानना है। फर्स्ट ऑफ ऑल चलेंगे एनएसई के वेबसाइट पर।
ठीक है, एनएसई option chain, ठीक है, एनएसई option chain पर आएंगे। यहाँ पर आप देखोगे ये पेज आ जाएगा आपके सामने, जो कि बहुत ज़्यादा ही कंफ्यूजिंग है, बहुत लोगों को ये पसंद नहीं आता है, समझ में नहीं आता है क्या देखना है क्या नहीं देखना है, इसको कैसे साइमल्टेनियसली चार्ट के ऊपर हमें देखना है वो भी मैं सिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो आप देखोगे गाइज, वैसे नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको लाइव मार्केट में ये वीडियो करके दिखाऊंगा कि कैसे किस लेवल पर मार्केट कहां पर काम कर रहा है, कैसे क्या काम कर रहा है, बट पहले आपको ये वीडियो पूरे लास्ट तक देखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां पर आप देखोगे कि Nifty, bank Nifty, fin Nifty, mid cap Nifty, ये चारों का यहां पर स्क्रिप्ट दिया हुआ है, ठीक है। अब इस स्क्रिप्ट पर आपको option chain में क्या मिलेगा गाइज, मैं आपको बताता हूं। जब ना हजारों करोड़ों रुपए का बाइंग आता है ना, ठीक है, तो मानो मैंने ए, मैं एक दुकान पर गया, ठीक है, मैं एक दुकान पर गया, तो उस दुकान पर जाकर मैंने ना यार हजार करोड़ का सोना खरीदने का मैंने ऑर्डर रखा, ठीक है, दुकान नहीं या फिर कोई शोरूम ऑर्डर रखा। अब उनको यार सेल करने के लिए उनके पास भी तो क्वांटिटी होना चाहिए ना, तो वो मुझे बोलेंगे सर हमें ये पूरा का पूरा क्वांटिटी आपको देने के लिए हमें कहीं से लाना पड़ेगा, बोरो करके लाना पड़ेगा या फिर कोई ना कोई तरीके से लाना पड़ेगा। तो आप एक काम करिए, आप पूरे क्वांटिटी का एक नोटरी या फिर कोई एक डॉक्यूमेंट के साथ आप इसका सिक्योरिटी देकर जाइए, बिकॉज मैं अगर किसी और से ले आता हूं हजार करोड़ का और बाद में पता चला कि आप नहीं ले रहे हैं तो फिर हमारा लॉस हो जाएगा। तो आपको पहले ही इतना पूरा पैसा देकर ऑर्डर बनाकर रखना है, इसी ऑर्डर के अगेंस्ट हम लोग वो सोने को लाकर आपको दे देंगे। सेम वेज गाइस, मार्केट में जब हजारों करोड़ों का जब ट्रांजैक्शन होता है ना, जो ऑर्डर आता है उस ऑर्डर के अगेंस्ट में सप्लाई कम होता है, तो वो ऑर्डर चाहे वो पुट साइड का ऑर्डर हो चाहे वो कॉल साइड का ऑर्डर हो, डिमांड उस साइड बढ़ता है। मतलब क्या है, डिमांड हजार करोड़ का है बट सप्लाई 300-400 का ही है, तो वहां पर आप मान लेना वो बुलिश है। हजार करोड़ का बेचने का है, ठीक है, पहले बेचेंगे, कॉल सेलिंग जो होता है, पुट सेलिंग जो होता है, इसके बारे में बाद में आपको बहुत इजीली समझाऊंगा। अगर आपको मेरा ये समझाना पसंद आता है सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाले बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस आप मिस ना करें, ठीक है। तो जो आपको ऑर्डर लगाना है, हजार करोड़ लगा दिया, अब हजार करोड़ मार्केट के पास नहीं है, अब उस हजार करोड़ में से आपको सिर्फ 200 या 300 का क्वांटिटी मार्केट दे पाएगा। मार्केट ने बोला चलो सर आप इस पूरे पैसों का ऑर्डर लगा कर रखो, हम लोग इसके अगेंस्ट में आपके पास क्वांटिटी लेकर आएंगे। तो वो जो स्पैन है, टाइम ऑफ स्पैन है, ऑर्डर लगाने से लेकर क्वांटिटी लाने तक, उसके अंदर होता है रिटेलर्स का एंट्री।
तो ये रिटेलर्स कुछ होते हैं, मतलब बड़े पैसे लगाने वाले, करोड़ों, 20 करोड़, 100 करोड़, ऐसे 20 करोड़, 10 करोड़ लगाने वाले, ये भी रिटेलर्स ही हैं, ये कोई हाउसेस नहीं है। बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, कुछ 50 लाख लगाते हैं, कुछ 40 लाख लगाते हैं। तो ऐसे ही आप लोग रिटेलर्स फिर इसी के अंदर काम करेंगे। तो हमें ये जानना जरूरी है कि ऑपरेटर्स किस तरफ इंटरेस्टेड है। अगर ऑपरेटर्स कॉल साइड यानी ऊपर के साइड इंटरेस्टेड है, that means, that clearly means कि मार्केट बुलिश जाने वाला है। और हो सकता है ऑपरेटर के नीचे, ऑपरेटर ने एंटर किया है, मान लो ऑपरेटर ने 19,700 पर एंट्री बनाया है अपना, 19,700 पर उसने बोला कि मैं इस प्राइस पर लूंगा, तो उसका पता है 19,700 पर एंट्री करने के नीचे उसका आता है क्या, उसका आता है स्टॉप लॉस। वो स्टॉप लॉस ज्यादा से ज्यादा कहां तक लगाएगा पता है, 19,650। समझ लेना इस बात को, 19,700 पर वो एंट्री कर रहे हैं और 19,650 तक उनका हेजिंग बना हुआ है। मतलब कुछ क्वांटिटी उन्होंने 19,700 पर लगाए, कुछ क्वांटिटी उन्होंने हेजिंग के साथ लगाए, तो उनका जो स्टॉप लॉसेस वगैरह हिट होते हैं ना, 19,675, 19,680, 19,650, ऐसे वाले स्टॉप लॉसेस होते हैं। ठीक है, समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, समझ रहे हो ना? एक बार कम, कमेंट सेक्शन में एक बार बता दो, हाँ सर समझ गया, यहां तक समझ गया। आगे बढ़ते हैं। तो अब ये जो क्वांटिटी आ गया, उन्होंने स्टॉप लॉस भी लगा दिया। अब हमें कैसे पता करना है, वही मैं आपको इस ओआई चार्ट पर समझाने वाला हूं। ध्यान से देखिएगा, आपको अमीर बनाने वाला ये वीडियो। तो यहां पर मान लो 19,700 चल रहा है, ठीक, तो आपको यहां पर कुछ नहीं देखना है सर, कुछ भी नहीं, ये जो जितना भी पार्ट है कुछ नहीं देखना है, आपको ये स्ट्राइक देखना है, ठीक है, आपको स्ट्राइक देखना है, प्लस आपको ये मार्केट चार्ट देखना है, ठीक है, ये चार्ट आपको ओपन करना है, निफ्टी, ठीक है, ये निफ्टी का देखते हैं। निफ्टी में अग-, अगर आप देखोगे, ठीक है, निफ्टी में अगर आप देखोगे, चलो पहले जैसा था वैसे ही करते हैं, ठीक है, निफ्टी में अगर आप देखोगे, निफ्टी चल रहा है 19,638, तो 19,638 आपने यहां से देख लिया। अब आपको यहां पर ओआई चार्ट पर आना है। ओआई चार्ट पर आपको ये देखना है 19,638 जो है वो किसके बीच में, 19,000 किसके बीच में, किसके बीच में, जल्दी बताओ, 19,638 किसके बीच में, 19,600 और 19,650 के बीच में, राइट गाइस। विश्वास करो, ऐसा इतना इनडेप्थ में आपको कोई नहीं बताएगा, आज तक किसी ने नहीं बताया, इसीलिए आपको अभी तक ओआई चार्ट नहीं समझ में आया, इसीलिए मैं नेक्स्ट वीडियो लाने वाला हूं फिबोनाची पर, उसको जरूर अच्छे से देखिएगा। तो 19,600 और 19,650 के बीच में जो भी है मार्केट अभी उसी के बीच में चलेगा। तो आपको देखना है ऊपर का रेजिस्टेंस क्या है, तो 19,650 द नियरेस्ट रेजिस्टेंस है। तो आपको देखना है 19,650 पर कितना कॉल राइटिंग है। तो आपको दिखेगा कॉल राइटिंग 19,650 पर ज्यादा नहीं है, आपको दिखेगा 19,700 पर कॉल राइटिंग ज्यादा है। तो आपका यहां पर सीधा सीधा तात्पर्य यह है कि मार्केट में 1.5 लाख लोग इंटरेस्टेड है, 1.5 लाख लोग, इससे भी ज्यादा है यहां पर 19,800, ठीक है। तो इमीडिएट रेजिस्टेंस है नाइनटीन थाउजेंड, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। 19,638 पर चल रहा है, तो 19,700 पर जो बियर्स है उन्होंने कॉल राइटिंग कर रखा है 19,700 पर। तो 19,700 पर अगर उन्होंने कॉल राइटिंग कर रखा है तो उनका स्टॉप लॉस क्या होगा, क्या होगा 19,725, 19,750 करीब उनका स्टॉप लॉस रहेगा। तो मार्केट का जो रेंज है ना वो अभी आपको ऊपर का, ऊपर का फर्स्ट रेजिस्टेंस आपको दिख रहा है 19,725, 19,740। गाइस ये जो पार्ट है ये फर्स्ट रेजिस्टेंस है, मार्केट यहां से वापस भी आ सकता है, बिकॉज ये जो 1.5 लाख लोग हैं इन्होंने तो जो एंट्री बनाया है वो भाई स्टॉप लॉस खाने के लिए नहीं बनाया ना, इन्होंने तो एंट्री ये इसलिए बनाया था कि वो लोग प्रॉफिट करें, यहां से मार्केट छुए और नीचे आएंगे तभी मार्केट में ये लोग प्रॉफिट करेंगे, राइट। तो अब हमें ये देखना है कि सपोर्ट कहां पर है, मार्केट का रेंज क्या है। तो मार्केट का रेंज है 19,550, कौन सा सबसे ज्यादा है, आपको देखना है ओआई में किस तरफ का स्ट्राइक प्राइस सबसे ज्यादा ओआई है किस, तो यहां पर आप देखोगे तो 19,600 पर सबसे ज्यादा ओआई है। तो 19,585, 19,575, 19,550 will be the support, most important support, because that are those levels are stop losses of this one lakh thirty eight put writers, ठीक है। इन्होंने 19,600 पर जो पुट राइटिंग किया है, पुट सेलिंग किया है, उन लोगों के लिए वो स्टॉप लॉस है, मतलब वो हमारे लिए एंट्री जोन बहुत बढ़िया बन सकता है। तो मार्केट अभी 19,580 से लेकर, तो आपको यहां पर दिखा देता हूं, 19,580 से लेकर हमें रेंज बना लेना है 19,580, बिल्कुल आप देख सकते हो 19,550 मैंने स्टॉप लॉस बताया था इन लोगों का, बताया था नहीं बताया था, 19,550 पर इनका स्टॉप लॉस बना था, ठीक है। और इसी बीच में से मार्केट चला गया कहां तक, 19,670 तक गया है, 19,670 तक गया है। और यहां पर हमें क्या दिखाया था, 19,700, राइट, 19,700 पर जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है, तो 19,650 को तो क्रॉस कर लिया है, मार्केट बंद होने वाला था तो उतना ज्यादा नहीं गया। आई होप यहां तक आपको समझ में आया है कि आपको पहले रेंज पता करना है। वही आपको ये बता देगा कि अरे भाई तू यहां पर एंट्री कर रहा है, मार्केट आपको ये बताएगा अरे भाई तू यहां पर पुट साइड एंट्री कर रहा है, मत कर, 19,560 मान लो 550 टूट रहा है, आपको ओआई बताएगा अरे तू यहां पर पुट साइड एंट्री कर रहा है, मत कर। बहुत बार आपने देखा है कि अभय सर ये कर रहे हैं, दुनिया के लोग ब्रेकआउट हो रहे हैं, कॉल साइड जा रहे हैं, अभय भाई बोल रहे हैं कि नहीं रुको, यहां पर कॉल साइड जाने का अभी भी कंफर्मेशन नहीं है। ये ओआई मुझे बताता है। ओआई जब तक शिफ्ट नहीं करते, ओआई जब तक चेंज नहीं होता है, तब तक मैं आपको ऐसे लेवल्स पर एंट्री नहीं करा सकता। बिकॉज ये जहां पर मान लो ये इस लेवल पर ब्रेक डाउन कर रहा है, मैं आपको बोलूंगा रुक जाओ, बिकॉज यहां पर डेढ़ लाख लोगों ने कौन से कौन से ये एक लाख सात सौ, उन्नीस हजार सात सौ में एक लाख पचास हजार लोगों ने जो कॉल राइटिंग किया है, तो उनका सिक्स फिफ्टी तक का उनका सपोर्ट है, राइट है ना। तो उन लोगों का ये सॉरी सपोर्ट की बात कर रहा हूं ना, तो सपोर्ट की बात है 19,600 का, तो 550, 19,550 will be its important support. तो वो लोग क्या स्टॉप लॉस लेने के लिए बैठे हैं? नहीं सर, वो यहां से वापस करेंगे ही करेंगे मार्केट को। तो ऐसे ही डीएस रिवर्सल्स पर हम लोग ट्रेड लेते हैं। और सही बताऊं तो डेली गाइस कोई भी लेवल देख लो आप, ये फिन निफ्टी का है ना, ये बैंक निफ्टी का ये जो बॉटम है, इस बॉटम पर हमने एंट्री किया हुआ है। इस जो हाई है, ये वाला हाई नहीं सॉरी, ये वाला हाई पर हमने एंट्री किया हुआ है। जो भी दिन का बॉटम एंड जो भी दिन का हाई होता है वो हम लोग पकड़ते हैं, वो हम लोग हमेशा उसी पर हम लोग प्रॉफिट करते हैं। एक लॉट पर डेढ़ हजार, दो हजार, पांच हजार का इन्वेस्टमेंट है, डेढ़ हजार, दो हजार आप पर डे आराम से इनकम कर सकते हो with a risk of only one fifty to two hundred fifty. ठीक है, इतना छोटे से रिस्क के साथ आप इतना बढ़िया से ट्रेड कर सकते हो। आई होप आपको यहां तक पूरे अच्छे से इन डिटेल में समझ में आ गया होगा कि ओआई पर हमें सिर्फ दोनों स्ट्राइक प्राइस पर ओआई का चेक करना है कि सबसे ज्यादा किस तरफ ओआई है पुट राइटिंग में, सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग में किस तरफ ओआई है। आई होप आपको समझ में आ रहा है। कॉल राइटिंग में अगर कॉल राइटिंग में अगर ओआई ज्यादा है, कॉल राइटिंग लेफ्ट साइड होगा, ये एक ट्रिक है समझ लो आपके लिए। कॉल राइटिंग लेफ्ट साइड होगा, ठीक है, कॉल राइटिंग लेफ्ट साइड होगा, left side, call writing left side, call writing left side, ठीक है, call writing left side. Call writers are bears, call writers are bears, सुनो ध्यान से, call writers are bearish. Call बेचते हैं तो वो बियरिश है, तो वो कॉल राइटिंग पर अगर कोई भी स्ट्राइक प्राइस पर बहुत ज्यादा वैल्यू दिखेगा ओआई पर, ओआई वाले बॉक्स पर सबसे ज्यादा वैल्यू जहां पर दिखेगा वो होगा उसका हाईएस्ट लेवल उस दिन का, उस दिन का टॉप होगा। Same way put writing, put right side, put right side, bulls हैं ये लोग, ये लोग बुल्स हैं, राइट साइड में पुट राइटिंग है, तो उन पुट राइटर्स का सबसे ज्यादा ओआई जिस वाले स्ट्राइक के बॉक्स में होगा वो होगा उस दिन का लो। आई होप गाइज यहां तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो शायद आप अपने बेटे के साथ, भतीजे के साथ, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, इन बेस्ट फ्रेंड के साथ, फ्रेंड्स ग्रुप में सबके साथ ये शेयर करके उनको भी अगर ट्रेडर बनाना चाहते हैं जरूर ज्वाइन करवाइए। हमारे चैनल पर फ्री में बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं ताकि कोई भी बिगिनर से क्लास फाइव का भी बच्चा इस चीज को समझ सकता है जिस तरीके से मैंने समझाया है। अगर यहां तक आपको समझ में आता है तो इतना बता दो, क्या मैं एक छोटे से पांच साल के बच्चे, मतलब क्लास सिक्स सेवेंथ एट्थ के बच्चे को भी मैं आराम से ट्रेडिंग सिखा पाऊंगा कि नहीं पाऊंगा? तो आप जरूर कमेंट पर लिखिएगा। एकदम क्लियर क्वालिटी हो गया है, अगर क्लियरली समझ में आ गया है। अगर आपको पसंद आया हो तो गाइस शेयर करिएगा सबके साथ एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, नीचे अभी आपको और दो वीडियोस दिख रहे हैं फिबोनाची, फिबोनाची रिट्रेसमेंट का, ठीक है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट और डीएस रिवर्सल जरूर देखिएगा। इसी के साथ आपको उसमें ज्यादा प्रॉफिट आएगा। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।